समय कई जख्म देता है, इसलिए घड़ी में फूल नहीं कांटे होते। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और मासिक राशिफल June 2022 के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड Kumbh rashi के लिए है और यह राशिफल आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। हर मासिक राशिफल में बहुत सारे सेक्टर्स पर हम विश्लेषण करते हैं। इस नए एपिसोड में भी मैं सबसे पहले आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट के बारे में बताऊंगा, फिर आपके परिवार के सुख के बारे में, शिक्षा और संतान सुख के बारे में, आपका स्वास्थ्य और शत्रुओं के बारे में, फिर आपका दाम्पत्य सुख, गृहस्थ सुख और साथ ही साथ उन लोगों के बारे में भी बतलाऊंगा जिनकी कोई गहरी फ्रेंडशिप चल रही है, और फिर विशेष रूप से आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस के बारे में बात करेंगे। और अंत में मैं आपको बतलाऊंगा इस राशिफल के वो उपाय जिससे इस राशिफल को अपने लिए और ज़्यादा लाभदायक बनाया जा सकता है या अनुकूल बनाया जा सकता है। तो आइए अब आरंभ करते हैं मासिक राशिफल June 2022 आप Kumbh rashi के लिए। और सबसे पहले मैं बतला रहा हूं आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट के बारे में। जहां तक income, gain, profit, success, appreciation, achievement और प्रोग्रेस का प्रश्न है, राशि से इलेवंथ हाउस से लाभ भाव से इसका विचार किया जाता है। लाभ भाव का स्वामी बृहस्पति इस समय बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति में है। राशि से सेकंड हाउस में बृहस्पति को बहुत शानदार फल देने के लिए माना जाता है, क्योंकि बृहस्पति धन का कारक भी है और धन भाव में बैठ करके उस सुख में वृद्धि भी करता है। लाभ भाव पर राहु की दृष्टि भी है और लाभ भाव ही एक ऐसा भाव है जहां पर कोई ग्रह नेगेटिव होकर के भी पॉजिटिव फल दे सकता है। नीच राशि का ग्रह भी अपना जो पॉजिटिव स्ट्रेंथ होती है वो ही देता है। तो ऐसी स्थिति में आपके लिए जो लोग बुद्धि बल का काम ज़्यादा करते हैं, दिमाग का काम जिनके ज़्यादा होता है, उन लोगों को यहाँ पर लाभ का सामना ज़्यादा होगा। अन्यथा दूसरे ढंग से आप यदि बुद्धि बल का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे, प्लानिंग से काम ज़्यादा करेंगे, दिमाग के घोड़े ज़्यादा दौड़ाएंगे, तो आपके हाथ पैर मारने से ज़्यादा सक्सेस, ज़्यादा लाभ मिल सकता है। मेहनत के साथ साथ में दूरदर्शिता जरूर आपको रखनी ही चाहिए ताकि विजन आप सक्सेसफुल स्थिति में ला पाएं। और जो आने वाले पाँच साल के बारे में नहीं सोचेगा वो सक्सेसफुल नहीं बन सकता है। आज के बारे में सोच करके सब आज की कमाई आप कर सकते हैं, लेकिन जो आगे की सोचता है वो आगे के विजन को बना देता है और आने वाली पीढ़ियों के लिए भी वो बिजनेस को सही ट्रैक पर लाके खड़ा कर देता है।
वही स्थिति यदि आप बिजनेसमैन हैं, प्रोफेशनल हैं, तो आपको भी वही चीज़ सोचनी चाहिए ताकि वो विजन आने वाली पीढ़ियों को भी मिले। तो जून 2022 में आप में से जो भी लोग फाइनेंस या फाइनेंशियल ब्रोकरेज का काम करते हैं, चाहे आप ब्याज बट्टा डिस्काउंट या गिरवी का काम करते हैं, आप करेंसी का काम करते हैं, आप बैंकिंग सेक्टर में हैं, आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, आप शेयर ब्रोकर हैं या शेयर मार्केट से संबंधित एनालिसिस्ट हैं, सब लोगों को कंसल्टेंसी आप देने वाले लोग हैं, आपके लिए जून 2022 बहुत ज़्यादा शानदार गेन का, सक्सेस का है। जो एजुकेशन से संबंध रखते हैं, जो राजनीति से संबंध रखते हैं, बेकरी कन्फेक्शनरी या यूटेंसिल से संबंध रखते हैं, आप में से जो लोग एक प्रकार से प्रकाशक हैं उनके लिए भी, या फिर जो स्पिरिचुअल एक्टिविटी में हैं, चाहे आप ज्योतिषी हैं, चाहे वास्तुविद हैं, चाहे पूजा पाठ करने वाले हैं, चाहे आप कर्म कांड कराने वाले हैं और चाहे आप चर्च के पादरी हैं, ये समय काल आपको नेम फेम देगा, आपकी जो काबिलियत है, हुनर है, उसमें इंप्रूवमेंट लाएगा, आपकी समझदारी विकसित होगी, आपकी बोलने की क्षमता और विकसित होगी, अर्थात सब मिला करके ये आपके दायरे को और ज़्यादा बढ़ा देगा। इसके अलावा आप में से जो भी लोग एमएनसी में काम करते हैं, सॉफ्टवेयर में काम करते हैं, या कोई लोग जो टेक कंपनियों में काम करते हैं, या जिन्होंने अपना टेक से संबंधित कोई स्टार्टअप स्टार्ट किया हुआ है, आईटी सेक्टर के लोग हो सकते हैं, आप लोगों के लिए संभावनाएं बहुत ज़्यादा बलवान हैं। जो लोग एब्रॉड जाकर के स्टडी करना चाहते हैं, एब्रॉड जाकर के जॉब करना चाहते हैं, उनको जून 2022 में ज़रूर अप्लाई करना चाहिए, सोचना चाहिए और जहाँ तक संभव हो ट्राई ज़रूर करें, क्योंकि आपको ट्राई का फल बहुत शानदार ढंग से मिलने वाला है। आइए अब बात करें इन्वेस्टमेंट की। राशि से सेकंड हाउस से इन्वेस्टमेंट पर विचार किया जाता है। सेकंड हाउस का स्वामी बृहस्पति है, बृहस्पति स्वग्रही भी है। राशि से सेकंड हाउस में बृहस्पति बहुत बलवान माने जाते हैं और ऐसी स्थिति में धन और संपत्ति से संबंधित, क्योंकि मंगल भी यहीं विराजमान है और मंगल आपकी राशि kundali के जो कर्म भाव है उसके अधिपति होकर के लाभ से संबंध जोड़ रहे हैं। इसका मतलब आप एफर्ट करेंगे और आपको स्ट्रेंथ मिलेगी, संचय होगा, धन और संपत्ति आपकी बढ़ेगी या आपकी कैपिटल बढ़ेगी। अभी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इन्वेस्टमेंट के थ्रू अपनी कैपिटल बढ़ाते हैं या आप फिजिकल जो एसेट्स में इन्वेस्टमेंट करके उसको बढ़ाते हैं, ऑर्नामेंट्स खरीदते हैं, आप क्या करते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन ये समय काल आपको सपोर्ट कर रहा है इन्वेस्टमेंट के मामले में। तो लोग जमीन जायदाद में, भूमि भवन में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ऑर्नामेंट्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उनके लिए स्थिति सुखद है। तो जो लोग कमोडिटी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनको कॉपर में, लाल वस्तुओं में और, और या फिर गोल्ड में, हल्दी में, केसर में, पीली दालों में इन्वेस्टमेंट करना शुभ रहेगा। जो स्क्रिप्ट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उन लोगों को हाउसिंग से संबंधित, बिल्डिंग मटेरियल से संबंधित जो भी कंपनियां हैं, जो कंपनियां आपको बिल्डिंग से संबंधित, प्रॉपर्टी से संबंधित, रियल एस्टेट से संबंधित सपोर्ट करती है, कंसल्टेंसी आपको देती है, उन कंपनियों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लैंड और building, building material, construction, hotel, restaurant, आपको इससे संबंधित कोई चेन के शेयर मिल जाते हैं, आप उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट बनाने वाली कंपनियां हैं उन कंपनियों के शेयर में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। फाइनेंस कंपनियों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जेम्स एंड ज्वेलरी से संबंधित जो भी कंपनियां हैं उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और फाइनेंशियल कंसल्टेंसी देने वाली कंपनियां या जो भी कंसल्टेंसी वाली कंपनियां हैं उसमें इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। जो कन्फेशनरी बनाने वाली कंपनियाँ हैं, एजुकेशन स्टार्टअप या एप्लीकेशन बेस्ड जो भी एजुकेशन देती है उनमें भी आपको इन्वेस्टमेंट करना, चाहे आप कोई स्टार्टअप में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, शेयर अगर आपको नहीं दिखते हैं तो आप भी एक प्रकार से इन्वेस्टर बन सकते हैं। तो ये समय काल आपको सपोर्ट कर रहा है इन्वेस्टमेंट के मामले में। आइए अब बात करें आपके परिवार के सुख की। राशि से फोर्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। इस भाव का अधिपति शुक्र है, राशि से थर्ड हाउस में विराजमान है राहु के साथ में, और फोर्थ हाउस में सूर्य बुध के साथ में विराजमान है। इस सिचुएशन को बुध आदित्य योग बोलते हैं। आने वाली 18 जून को शुक्र भी यहाँ बुध के साथ में ज्वाइन हो जाएंगे, युति हो जाएगी, तब लक्ष्मी नारायण योग बन जाएगा। तो ऐसी स्थिति में ये जो सिचुएशन है, ये सिचुएशन मालव्य महायोग का निर्माण कर देगी, क्योंकि स्वग्रही शुक्र होंगे और केंद्र में होंगे, पंच महापुरुष में से एक योग मालव्य योग का निर्माण भी हो जाएगा, जो कि बहुत ज़्यादा बलवान, बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। तो ऐसी स्थिति में घर में सुख सुविधाएं बढ़ेंगी, उन्नति प्रगति होगी, आपको सपोर्ट मिलेगा और स्पेशली आपके घर में जो बड़े भाई बहन हैं या आपसे जो बड़े हैं उनका सपोर्ट, उनका सहयोग, आर्थिक सहयोग भी मिल सकता है। घर में बातचीत बहुत सुखद एटमॉस्फेयर में होगी और उससे धन संपत्ति से संबंधित यदि कोई मामले उलझे हुए हैं वो सुलझने का योग बनेगा, कोई उनको समझौता हो सकता है। शनि की साढ़े ऑलरेडी चल रही है, उसमें आपके परिवार में से कुछ लोग जरूर उसमें अवरोध डालेंगे, मनमानी करने का प्रयास करेंगे या जो समझौता होने वाला है उसको खराब करने का प्रयास करेंगे, लेकिन आप सकारात्मक होकर के, पॉजिटिव होकर के जुटे रहें तो उसका कोई न कोई हल भी निकलेगा, क्योंकि स्थितियां आपके पक्ष में ज़्यादा है। आपको गेन होने के, प्रॉपर्टी मिलने के या समझौता होने के संभावनाएं बहुत ज़्यादा है, यश मिलने के योग भी ज़्यादा है। तो ऐसी स्थिति में आपको आगे बढ़ना चाहिए, लीडर बनना चाहिए या आपको पहल करनी चाहिए, उसमें भी आपको लाभ मिलेगा। तो भूमि, भवन और वाहन के सुख में, माता के सुख में आपकी स्थितियां बहुत ज़्यादा सुखद है। माता जी का साथ भी मिलेगा और उनके साथ में ट्यूनिंग भी और अच्छी हो जाएगी। आइए अब बात करें आपके शिक्षा के सुख की, संतान के सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। इस भाव का अधिपति बुध राजयोग में स्थित है, मंगल की इस भाव पर दृष्टि है। तो ऐसी स्थिति में एक प्रकार से जो टेक्निकल स्थिति है वो आपको बहुत हद से ज़्यादा सपोर्ट कर रही है। तो आप में से जो भी स्टूडेंट्स या जो भी विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, जो टेक्निकल क्षेत्रों में शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, उनकी नॉलेज, उनकी काबिलियत, उनका कॉन्फिडेंस जून 2022 में बहुत ज़्यादा बढ़ता दिखाई देगा। और कॉन्फिडेंस का मतलब ही यही होता है कि आपने उस चीज़ को सीख लिया है जो नॉलेज आपके लिए ज़रूरी है, या एक प्रकार से लिंक आपको मिल गया है जो आपको और डेवलप कर रहा है। तो ऐसी स्थिति में जून 2022 में जो भी कॉमर्स लाइन के स्टूडेंट्स हैं उनको सबसे ज़्यादा फायदेमंद स्थिति होगी। मैथमेटिक्स में इकोनॉमिक्स लेकर के, चाहे आप ऑनर्स लेकर के ग्रेजुएशन कर रहे हैं या मैथमेटिक्स लेकर के ही कोई उनको स्टडी कर रहे हैं, ऐसी स्थिति में ये सिचुएशन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर है। संगीत के क्षेत्र में जो स्टडी कर रहे हैं या वो लोग जो इक्विपमेंट बेस या टेलीकॉम सेक्टर को लेकर के स्टडी कर रहे हैं, उनके लिए संभावनाएं बहुत ज़्यादा बलवान है। कंप्यूटर इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर से संबंधित, लॉ से संबंधित और इतिहास से संबंधित जो भी स्टडी करने वाले लोग हैं, उनके लिए भी स्थितियां बहुत ज़्यादा प्रबल या बलवान है या शुभ है। आने वाली 18 जून से आप में से जो भी लोग फैशन के क्षेत्र में स्टडी कर रहे हैं, मास मीडिया के क्षेत्र में स्टडी कर रहे हैं और या फिर जो एनिमेशन सीख रहे हैं, फोटोग्राफी सीख रहे हैं या एडिटिंग टूल से संबंधित कोई भी आप डिप्लोमा ले रहे हैं, फिल्म लाइन और या फिर टीवी से संबंधित कोई कोर्स कर रहे हैं, तो भी उस स्थिति में आपके लिए संभावनाएं बहुत ज़्यादा बेटर है। और जेम्स एंड ज्वेलरी से संबंधित यदि कोई कोर्स कर रहे हैं, जेमोलॉजी का कोई कोर्स कर रहे हैं, तब भी आपके लिए स्थितियां बहुत बेटर बनी हुई है। तो जून 2022 शिक्षा के लिए बहुत बेहतरीन बना हुआ है। आने वाला समय आपके लिए अपार संभावना वाला है। कोई भी एग्जाम, कोई भी इंटरव्यू, कोई भी यदि कंपटीशन होता है वो आपको देना चाहिए, क्योंकि बृहस्पति की शुभ दृष्टि सिक्स्थ हाउस पर है, उसका फायदा आपको जरूर मिलने वाला है अपने कैरियर में। आइए अब बात करें संतान सुख की। संतान सुख के लिए भी यही ग्रह स्थितियां, यही पैरामीटर्स काम आएंगे। तो संतान के साथ में शुभ स्थिति बनेगी, उनके साथ में सामंजस्य आपका बढ़ेगा, राजयोग का फायदा उनको मिलेगा, भाग्य का उनको साथ मिलेगा, इसलिए वो ज़्यादा कमा पाएंगे, ज़्यादा सफल हो पाएंगे और आपके साथ में उनकी ट्यूनिंग भी बहुत बेहतरीन दिखाई देगी। आप में से जो लोग अपनी संतान के विवाह को लेकर के चिंतित हैं, उनको 2 जुलाई के बाद में सही रिश्ते, सही मौके, सही बातचीत होती दिखाई देगी। तो ऐसी स्थिति में आपको मेंटली प्रिपेयर हो जाना चाहिए, बातचीत आरंभ करनी चाहिए या जो भी आज की तारीख में ढूंढने के रास्ते होते हैं जीवन साथी को, उसके ऊपर अप्रोच करनी चाहिए। जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं और संतान प्राप्ति में बाधा है, जो मेडिकल ट्रीटमेंट ले रहे हैं, उनको जून 2022 में मेडिकल ट्रीटमेंट सक्षम रूप से होता दिखाई देगा। अर्थात डॉक्टर खुद आपको बोल देंगे कि अब आप रेडी हैं, जो आपकी प्रॉब्लम थी वो सॉर्ट आउट हो चुकी है, सही इलाज आपको मिल जाएगा। तो ये स्थितियां जून 2022 में आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। संतान की उन्नति प्रगति या संतान प्राप्ति में उन्नति प्रगति आपको दिखलाई देगी। आइए अब बात करें आपके स्वास्थ्य की और आपके शत्रुओं की। राशि से सिक्स्थ हाउस से रोग भाव से इसका विचार किया जाता है। इस भाव पर बृहस्पति की उच्च की दृष्टि है। बृहस्पति जिस भाव को देखते हैं उस भाव में सबसे ज़्यादा आपको शुभ प्रभाव देते हैं। तो रोग भाव में या जो कर्ज भाव है, कंपटीशन में क्या शुभ प्रभाव देंगे कि आपको रोगों से बचाएंगे, आपको कर्ज से बचाएंगे, आपको अपमान अपयश से बचाएंगे या विवाद में आपको पड़ने से बचाएंगे। ये बृहस्पति की शुभ दृष्टि होगी। लेकिन रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है और शनि की साढ़े चल रही है, तो ऐसी स्थिति में एलर्जिक इन्फेक्शन आपको परेशान फिर भी कर सकते हैं। सिर दर्द, सर्दी खांसी, जुकाम, गला लंग्स, पेट और आते हैं, back pain and shoulder pain, जिसको छाती के रोग बोला जाता है, वो सबसे ज़्यादा दुखी या परेशान कर सकते हैं। लेकिन ये परेशानियां बहुत क्षणिक ही होगी, अर्थात एक दो दिन की मामला होगा, लेकिन ऐसा हो सकता है। आइए अब बात करें शत्रुओं की, विरोधियों की। राशि से सिक्स्थ हाउस से इसका भी विचार किया जाता है। तो जून 2022 में स्पीड से आपकी दुश्मनी हो सकती है। जो लोग बहुत तेज गति से वाहन चलाते हैं उनके लिए प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। कोई उनको चालान आपका कट सकता है या आपके ऊपर कोई केस दायर हो सकता है, चाहे वो डराने के लिए हो सकता है या जान जोखिम में डालने के लिए हो सकता है। उस ओर आपको सावधान रहना है। सरकारी जो भी पनिशमेंट होते हैं या सरकारी जो आरोप लग सकते हैं उससे भी आपको सावधान रहना है। चाहे आप अपनी गाड़ी नहीं चलाते हैं, उसके बाद सब बिजनेस ही करते हैं, तो भी सरकारी प्रॉब्लम आपको आ सकती है। और इमीडिएट रिएक्शन नहीं करना है कोई भी मामले में। बहुत से लोग होते हैं बहुत अपने आप को हीरो समझते हैं, इमीडिएट रिएक्शन कर बैठते हैं, तो हर बार इमीडिएट रिएक्शन आपको जिताएगा नहीं, कई बार प्रॉब्लम में भी डाल देगा। इसलिए पहले सोचें, समझें, उसके बाद रिएक्ट करें। और स्पेशली जून 2022 में आपके परिवार में से कुछ सदस्य आपको उकसाएंगे कुछ न कुछ अपने परिवार के लोगों पर केस करने के लिए, उस और आपको नहीं जाना है। शनि की साढ़े साती चल रही है ऑलरेडी, ऐसी स्थिति में वो केस लंबा खिंच जाएगा और जो स्थितियां अच्छी बन सकती है उसकी जगह आप खुद ही नेगेटिविटी को अंजाम दे देंगे। आइए अब बात करें दाम्पत्य सुख की, गृहस्थ सुख की, साथ ही साथ उन लोगों की भी जिनकी कोई गहरी फ्रेंडशिप चल रही है। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे दाम्पत्य सुख की। राशि से सप्तम भाव से इसका विचार किया जाता है। सप्तम भाव के अधिपति सूर्य हैं, शत्रु राशि में, राशि से फोर्थ हाउस में, और सप्तम भाव पर राहु और शनि दो शत्रु ग्रहों की दृष्टियां हैं। राहु भी शनि के समान ही फल देते हैं, तो ऐसी स्थिति में शनि को राहु को दोनों को विच्छेदात्मक ग्रह बोला जाता है। दोनों नेगेटिव एनवायरनमेंट को पैदा करते हैं और ऐसी स्थिति में गृह सुख में कोई न कोई कमी, रूखा व्यवहार या तुनक मिजाजी, बात बात पर ओवर रिएक्ट करना, वो स्थितियां देखने को मिल सकती है। ऐसी स्थिति में कहाँ प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को पहले पहचानें और उसके बाद में उसका समाधान करें। हो सकता है आप दोनों के बीच में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन घर वालों में से कोई ऐसा सदस्य जरूर है जो आग में घी का काम करता है। उस सिचुएशन को पहचानना है और वो पहचान या उस स्थिति का अंदाजा आपको बातचीत से ही लग रहा है, बातचीत से ही लगेगा, ये ध्यान रखिएगा। तो बातचीत कभी भी बंद मत कीजिएगा, बातचीत करने से ही वापस रास्ते खुलेंगे, वापस स्थितियां सामान्य होगी। और जिन लोगों की ऑलरेडी कोई प्रॉब्लम चल रही है, आपस में तनातनी चल रही है, वो तनातनी यहाँ पर और ज़्यादा खराब स्थिति में जा सकती है, नेगेटिव कंडीशन बन सकती है, उससे आपको बचना है। आने वाली 15 जून से कुछ राहत मिलेगी, लेकिन यहाँ पर शनि की दृष्टि 12 जुलाई तक रहेगी। ऐसी स्थिति में आपको बहुत ही ज़्यादा मैच्योर्ड बिहेवियर के ऊपर ध्यान देना है, छोटी छोटी बातों को रिएक्ट नहीं करना है या ओवर रिएक्ट नहीं करना है।
सिर्फ और सिर्फ क्योंकि हो सकता है कभी कभी एक बात का गुस्सा दूसरे पर निकलता है और गुस्सा उसी पर निकलता है जो आपको पता है कि वो गुस्सा सहन कर लेगा। आपने देखा होगा घर के छोटे छोटे बच्चे होते हैं, माँ बाप के ऊपर गुस्सा करते हैं, उनको ध्यान है मेरा गुस्सा यहाँ पर चल सकता है और वही गुस्सा घर के बाहर निकालेंगे तो तो शायद उनके लिए प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। तो ऐसी स्थिति में हमेशा गुस्सा उसी के ऊपर निकाला जाता है। आइए अब बात करें उन लोगों की जिनकी कोई गहरी फ्रेंडशिप चल रही है या जो प्रेम प्रसंगों में है, रिलेशनशिप में, राशि से फिफ्थ हाउस से, सप्तम भाव से और शुक्र की इन्वॉल्वमेंट, ये जो तीन स्थितियां होती है उसको ही लेकर के फ्रेंडशिप के बारे में, प्रेम प्रसंगों के बारे में विश्लेषण किया जाता है। तो जून 2023 में जो सिचुएशन है 67% आपके फेवर में है। तो ऐसी स्थिति में कुछ सावधानी के साथ में आपकी फ्रेंडशिप चलती रहेगी। जो लोग सिंगल हैं उनको भी कोई न कोई फ्रेंडशिप मिल सकती है, बातचीत का दायरा बन सकता है, बातचीत आपकी बढ़ सकती है, क्योंकि फ्रेंड्स होते हैं तो फ्रेंड्स हमेशा आपको सपोर्टिव आपको बना देते हैं। फ्रेंड्स होने का मतलब ये है कि आप में जो कमियां हैं वो आपको बताई जाए, जिससे आप उसमें सुधार करके और ज़्यादा बेहतर इंसान बन पाएँ। इसलिए दोस्ती जरूरी होती है। घर वाले तो हमेशा आपको टोकते रहते हैं, इसलिए घर वालों की बात का ज़्यादा लोग इंपॉर्टेंस भी नहीं देते हैं, क्योंकि रोजाना आपके पेरेंट्स आपको कुछ ना कुछ समझाते ही रहेंगे, आप ये सही नहीं कर रहे हो, आपको ऐसे नहीं बैठना चाहिए, ऐसे नहीं बात करनी चाहिए, आपको ऐसे नहीं डांटना चाहिए। ये सब कुछ घर वाले निरंतर बोलते हैं क्योंकि वो आपका हित चाहते हैं। लेकिन बाहर वाले जब आपकी कमी बताते हैं तब वो आपके शुभचिंतक के साथ साथ आपके दोस्त होते हैं, इसलिए वो आपके बारे में ऐसी बात बोल सकते हैं। तो उनको समझिए और अपने आप में और ज़्यादा डेवलपमेंट कीजिए ताकि आप एक बेहतरीन जब पर्सन भी बन पाएँ और एक अच्छे दोस्त भी बन पाएँ। आइए अब बात करते हैं आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस की। और इन सभी के लिए राशि से टेंथ हाउस जिम्मेदार होता है। राशि से टेंथ हाउस का अधिपति मंगल है जो धन भाव से संबंध जोड़ रहा है, और राशि से टेंथ हाउस पर बृहस्पति की शुभ दृष्टि है, शनि की दृष्टि है। तो ऐसी स्थिति में आप में से जो लोग टेक्निकल काम करने वाले लोग हैं या टेक्निकल प्रोफेशनल्स हैं, उनके लिए स्थितियां बहुत ज़्यादा बलवान बनी हैं, उनके लिए कामकाज के मौके ज़्यादा मिलेंगे। और आप में से जो लोग अब्रॉड में जाकर के जॉब करना चाहते हैं, सर्विस ढूंढ रहे हैं, उनको जून 2022 में सफलता के योग मिलेंगे या अनएक्सपेक्टेड गेन की संभावनाएं होगी। मंगल एनर्जी का, साहस का, डेयरिंग का भी अधिपति है या उसका कारक ग्रह है। तो ऐसी स्थिति में आप में से जो लोग जोखिम के काम ज़्यादा करते हैं, रक्षा प्रणाली का हिस्सा है, गवर्नमेंट सर्वेंट है, या फिर आप में से कोई जो फोर्स में है, चाहे सेना में है, चाहे पुलिस में है, चाहे होमगार्ड में, चाहे बीएसएफ में, चाहे सीआरपीएफ में, कोई भी रक्षा प्रणाली का हिस्सा है, उन लोगों के लिए स्थितियां राहत की है, कंफर्टेबल होगी। आपकी जो कोई न कोई अवार्ड रिवार्ड की स्थिति आ सकती है इस समय काल में। जून 2022 में आपके किसी न किसी कारनामे से, किसी न किसी पहल से, किसी न किसी जोखिम से आपकी स्थिति बहुत ज़्यादा बलवान बनेगी। आप सेफ तो रहेंगे लेकिन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अवार्ड रिवार्ड की स्थिति भी बनेगी। आप में से जो लोग टेक्निकल हैं, चाहे कंप्यूटर इंजीनियर है, चाहे सॉफ्टवेयर में है, चाहे एमएससी में काम करने वाले, चाहे आईटी सेक्टर के लोग हैं, जो भी टेक्निकल लोग हैं, आपके लिए संभावनाएं बहुत ज़्यादा बलवान बनी हुई है। और जो लोग डॉक्टर्स हैं, मेडिकल और नॉन मेडिकल कोई भी पर्सन हो सकता है, उनके लिए जो भी टेक्निकल साइड में है उनके लिए स्थितियां बलवान है या बहुत ज़्यादा सुखद है। जो लोग सर्विस प्रोवाइडिंग सेक्टर से संबंधित कामकाज करते हैं, चाहे आप ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं, चाहे आप कैब चलाते हैं, चाहे आप मैकेनिक हैं, चाहे केमिस्ट हैं, चाहे ड्राइवर हैं, चाहे प्लम्बर हैं, कोई भी ढंग से जो सर्विस प्रोवाइडिंग का हिस्सा है उन लोगों के लिए जून 2022 गेन का, सक्सेस का, अपने कामकाज को बढ़ाने का, या ये बोल सकते हैं जिनके पास कामकाज नहीं उनको कामकाज मिलेगा और जिनके पास जॉब नहीं उनको जॉब मिलेगा। ये स्थिति जून 2022 में देखने को मिलेगी। Metal, medicine, chemical, petroleum product, automobile sector, transport, any type of manufacturing, scrap, agency business, commission and brokerage, contractor लोग हो सकते हैं, उन सभी के लिए ये समय काल अपने आप को डेवलप करने का भी है और ज़्यादा कामकाज में व्यस्तता का भी है। Finance, financial brokerage, banking sector, education sector, राजनीतिक लोग या कन्फेशनरी या यूटेंसिल से संबंधित कामकाज करने वाले लोगों के लिए बहुत शानदार गेन और सक्सेस का है। आप लोग अपने दिमाग में कहीं ना कहीं एक्सपेंशन के बारे में या कुछ और फ्रेंचाइजी के बारे में और किसी शॉप के बारे में और किसी शोरूम के बारे में जरूर सोचेंगे, ये बात पक्की है। आइए अब बात करें मासिक राशिफल जून 2022 के उपायों के बारे में। शनि की साढ़े साती चल रही है और शनि की साढ़े साती 23 फरवरी 2028 तक निरंतर चलती रहेगी, तो आपको शनि के उपाय नियमित करते रहने पड़ेंगे। आप लोग नित्य शनि स्तोत्र का पाठ या शनि मंत्र का जाप करें। हर शनिवार को काले रंग की वस्तुओं का दान करें। जहां तक संभव हो शनिवार को काले रंग के वस्त्र नहीं पहने और यूं भी हमको जीवन में काले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए, मजबूरी में पहनने पड़े वो एक दूसरी चीज़ है। हमारे जीवन से सुख छीनने वाले सभी लोग काले रंग के कपड़े पहनते हैं और जो भी हमें गाइड करते हैं, सुख देते हैं, वो सभी लोग सफ़ेद कलर के या लाइट कलर के कपड़े पहनते हैं। चाहे ट्रैफिक पुलिस हो सकता है, डॉक्टर या नर्स हो सकते हैं, पादरी हो सकते हैं, संत हो सकते हैं। और हमेशा अपने आसपास जब लाइट कलर रखते हैं तब आपको अपने अंदर सुख और शांति ज़्यादा महसूस होती है। कोई भी सब कल्पना करिए कि आप काले रंग के कपड़े पहने हुए हैं, आपका बिस्तर पे जो चादर है वो भी काले रंग की है, आपके पर्दे हैं काले रंग के हैं, आप कितनी देर उसमें सुख शांति से बैठ पाएंगे? शायद बहुत कम समय तक। जो डार्क कलर है वो फोटोग्राफर्स के लिए अच्छा है कि उसमें सांवला व्यक्ति भी बहुत गोरा नजर आता है, फीचर्स बहुत अच्छे नजर आते हैं, वो लाइमलाइट में नजर आता है, इसलिए लोग डार्क कलर के कपड़े पहनते हैं। लेकिन सामान्य जीवन में जो काला रंग होता है वो दुख का संकेत देता है, वो दुख के लिए जाना जाता है। हर शनिवार को सूर्यास्त से पहले आपको पीपल के पेड़ पे जाकर के दीपक जलाना है, पानी से सींचना है और संभव हो तो वहां पर कुछ देर रुक करके शनि मंत्र का जाप करना है, चाहे 2 बार, 3 बार, 10 बार, 11 बार, जितना आपको समय मिल पाए। आप में से बहुत से लोग पूछते हैं कि हम अपनी राशि के अनुसार कौन सा कवच धारण कर सकते हैं, तो आपके लिए अष्टविनायक कवच और अष्टलक्ष्मी कवच, दो कवच बहुत ज़्यादा शुभ सुखद माने जाएंगे, क्योंकि एक आपको कैरियर में सपोर्ट करेगा तो दूसरा भाग्य और स्ट्रेंथ में सपोर्ट करेगा, सुख देगा, परिवार का सुख देगा, जमीन जायदाद का सुख देगा। अपनी राशि के लक्ष्मी योगों को जानने के लिए आप अपनी राशि, अपने संतान की राशि या अपने जीवन साथी की राशि से संबंधित बुक्स मंगवा सकते हैं। मैंने हर राशि और लग्न के लिए अलग अलग बुक लिखी है लक्ष्मी योगों को लेकर के। आप अपनी लक्ष्मी योगों को जान सकते हैं, उनको कैसे और बलवान बना सकते हैं, क्या दान कर सकते हैं, क्या उपाय कर सकते हैं, वो लक्ष्मी योग की पुस्तक में वर्णित है। जो ज्योतिष सीखने के जिज्ञासु बंधु हैं वो अपने लिए साहित्य ढूंढ सकते हैं, क्योंकि मैंने लगभग 40 बुक लिखी है ज्योतिष से संबंधित विषय पर। तो आप जो सीखने के लिए उत्सुक हैं, आपके लिए व्हाट्सएप पर लिस्ट आ सकती है बुक्स की, और आप घर बैठे उन बुक्स को मंगवा करके ज्ञान अर्जित कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं कि कैसे ज्योतिष को सीखा जाता है, कैसे उसका उपयोग किया जाता है और क्या-क्या नियम है, या क्या-क्या आपको ढंग से सीखना चाहिए, किस ढंग से आपको आगे बढ़ना चाहिए, जो मैंने तरीका बतलाया। रत्नों में स्ट्रेंथ होती है, पावर होता है, और इसीलिए राजा महाराजा से लगा करके आज के धनवान व्यक्ति भी रत्न पहनते हैं। मूल्यवान रत्न बहुत महंगे होते हैं, तो उसकी जगह आम व्यक्ति उपरत्न तो धारण करके सुख ले ही सकता है, उन ग्रहों को बलवान बना ही सकता है। तो अपनी राशि के जो तीन त्रिकोण है, जिसे जीवन, आपका कैरियर और भाग्य बोला जाता है, उनको हमेशा बलवान बनाना चाहिए। तो आपको हीरा, पन्ना और नीलम, जो इनके उपरत्नों को धारण करने को ही भाग्य वृद्धि रत्न लॉकेट कहा जाएगा। और जो लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट धारण करना चाहते हैं, इसमें चार रत्न होते हैं जो आपकी राशि kundali के लक्ष्मी योगों को, धन योगों को बलवान बनाएंगे, उन्हें बल प्रदान करेंगे, जिससे आपकी धन संबंधित कामना पूरी होगी। तो चाहे कवच के बारे में, चाहे इन लॉकेट के बारे में, बुक्स के बारे में, स्क्रीन पर जो नंबर दिए हैं उस पर संपर्क करके आप क्या जानकारी ले सकते हैं। लेकिन समय का ध्यान रखें कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में सुबह 10 बजे से लगा करके शाम को 6 बजे तक फ़ोन करेंगे तो कोई न कोई स्टाफ मेंबर, टीम मेंबर आपका रेस्पॉन्ड कर पाएगा, फ़ोन उठा पाएगा। ये राशिफल आपकी जन्म kundali में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने बतलाया है। आप चाहें तो अपनी जन्म kundali के विश्लेषण से और ज़्यादा सटीक राशिफल जान सकते हैं। और जब जीवन में समस्याएं ज़्यादा हो, भविष्य में झांकना हो, कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना हो, तब जन्म kundali का विश्लेषण जरूरी हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में आप चाहें तो फेस टू फेस मिल सकते हैं। इस एपिसोड के स्टार्टिंग में आपने एक शेड्यूल देखा होगा। तो आने वाले समय में मैं कौन-कौन से शहर में आने वाला हूं आपसे मिलने के लिए, वहां पर आप फेस टू फेस मिलने के लिए अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं। और या फिर घर बैठे जो टेलीफोनिक कंसल्टेंसी से भी अपनी जन्म kundali का विश्लेषण करवा सकते हैं। उतना ही टाइम आप ले सकते हैं। जो प्रश्न पूछना चाहते हैं वो प्रश्न पूछ सकते हैं। आपकी जन्म kundali पर हम डिस्कस करेंगे, आपके सवालों का जवाब देंगे, समझाएंगे और उसमें बीच में तीसरा कोई भी नहीं होगा, सिर्फ आप और मैं ही होंगे। तो इसलिए आपकी पर्सनल से पर्सनल प्रॉब्लम भी आप डिस्कस कर सकते हैं बिना किसी हिचक के। तो टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के लिए या फेस टू फेस डिस्कशन के लिए भी स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर ही संपर्क करके अपॉइंटमेंट फिक्स करना है। सिर्फ समय का ध्यान रखना है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में सुबह 10 बजे से लगा करके शाम को 6 बजे तक आप संपर्क कर सकते हैं। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, देवों के देव महादेव आपकी रक्षा करें। बहुत बहुत धन्यवाद।